बोलो।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल bhadouriya gs classes में। आप सभी लोग जल्दी जल्दी लाइव आ जाएं और फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। तो सभी दोस्त आते ही क्लास को एक बार के लिए लाइक लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए क्लास को। तो जल्दी से जल्दी सभी लोग जल्दी से लाइव आ जाएंगे तो फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। सभी दोस्त फटाफट में सभी दोस्तों को जल्दी से जल्दी क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए बोल दीजिए फटाफट। चलिए जल्दी से जल्दी करिए, सभी दोस्तों को जल्दी से क्लास को शेयर करने के लिए बोलिए, लाइक करने के लिए बोलिए और सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए। जल्दी से आ जाएं, फिर हम क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर डालने वाला हूं जल्दी ही, तो आप सभी लोग जल्दी से क्लास को एक बार के लिए शेयर कर दें, सभी दोस्तों को शेयर करें जल्दी से फटाफट, और उसके बाद हम अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे। राधे राधे, राम राम जी, ललिता मेकाले, सपना मेकाले मोस्टली। चलो तो आप लोग जल्दी से जल्दी एक बार के लिए लाइव आ जाएं और फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं दोस्त। चलिए देखिए, मैं पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल देता हूँ, वो देख लीजिए आप लोग सबसे पहले कि आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट बनेगा, तो उसको मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि पुस्तक एग्जाम वॉरियर्स, अभी मैंने कुछ ही दिन पहले आपने क्लियर कराई थी कि पुस्तक एग्जाम वॉरियर, पुस्तक एग्जाम वॉरियर के लेखक कौन है, आपने बताना है। Option A Sushma Swaraj, B Manmohan Singh, C Narendra Modi, D Arun Jaitley. तो एबीसीडी को आपने क्लियर करना है और जल्दी से अपना आंसर देना है। तो फटाफट में क्लियर करेंगे। तो एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से अपना आंसर दीजिए फटाफट में। तो पुस्तक एग्जाम वॉरियर के लेखक कौन है वो आपने बताना है और जल्दी से क्लियर करना है। चलिए चलिए जल्दी से क्लियर करेंगे, पुस्तक एग्जाम वॉरियर के लेखक कौन है। देखो मैंने आप लोगों को साक्षी ज्योति और नरेंद्र एग्जाम वॉरियर, अगर हम बात करें साक्षी ज्योति पुंज और ऐसे तीन पुस्तकें एग्जाम वॉरियर, ये सभी पुस्तकें किसकी हैं? नरेंद्र मोदी की हैं। किसकी हैं? नरेंद्र मोदी की। तो अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि एग्जाम वॉरियर पुस्तक के लेखक कौन है, ऑथर कौन है एग्जाम वॉरियर के, वो कौन है? नरेंद्र मोदी। तो आपको याद रखना है, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। तो नरेंद्र मोदी की पुस्तक है एग्जाम वॉरियर। ज्योति पुंज भी अगर कभी पूछी जाती है तो ज्योति पुंज वो भी किसकी पुस्तक है? नरेंद्र मोदी की है, ठीक है। एग्जाम वॉरियर भी किसकी है? एग्जाम वॉरियर, ठीक है, वो भी नरेंद्र मोदी की है। तो दोनों ही पुस्तकें किसकी हैं? नरेंद्र मोदी की हैं, जिनको आपको क्लियर करना है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। राम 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 अनिल। चलिए तो एग्जाम वॉरियर जो पुस्तक है वो किसकी है? नरेंद्र मोदी की। चलिए सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डालता हूँ, वो देख लीजिए। Which tennis player receive the Padma Shri in sports in two thousand eighteen, अर्थात दो हज़ार अठारह में किस टेनिस खिलाड़ी को खेल के लिए पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो आपने बताना है option A Yuki Bhambri, B Somdev Barman, C Sania Mirza, D Leander Paes. तो एबीसीडी को क्लियर करिए, दो हज़ार अठारह में किस किस खेल के लिए किस खिलाड़ी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? एबीसीडी का ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोगों का बिल्कुल करेक्ट होता है। चलिए हाँ, साक्षी, ज्योति और वॉरियर्स, बिल्कुल करेक्ट सपना। चलिए राम राम अनिल, ठीक है। सभी लोग जल्दी से एक बार के लिए क्लास को शेयर भी करते हैं सभी दोस्तों को, जिससे हमसे सब लोग जुड़ जाएं आके। तो अपन ने क्लियर करना है। देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा सोमदेव बर्मन। सोमदेव बर्मन वो प्लेयर थे जिन्हें पद्मश्री मिला दो हज़ार अठारह में, है ना, और टेनिस के खिलाड़ी हैं ये। तो यहाँ पर सोमदेव बर्मन टेनिस के खिलाड़ी हैं, सानिया मिर्जा भी टेनिस की खिलाड़ी हैं, लिएंडर पेस भी टेनिस के खिलाड़ी हैं और युकी भांबरी भी टेनिस के खिलाड़ी हैं। लेकिन जो अवार्ड मिला वो किसको मिला? सोमदेव बर्मन को मिला दो हज़ार अठारह में। तो ये आपने क्लियर करना है, तो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा दोस्त। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल देते हैं, वो देख लीजिए। शिशुमार और व्हेल मछलियों को क्या कहा जाता है? देखिए डॉल्फिन्स जो होती हैं प्रोपेश होती हैं एंड व्हेल्स का, डॉल्फिन, शिशुमार और व्हेल मछलियों को क्या कहा जाता है? एम्फीबियन कहा जाता है, सेंटासीन कहा जाता है, स्मैक कहा जाता है या ओडोंटोसीट्स कहा जाता है। एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए। चलिए अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि डॉल्फिन, शिशुमार और व्हेल मछलियों को क्या कहा जाता है, तो आपने क्लियर करना है और जल्दी से अपना आंसर देना है फटाफट में। तो अपना आंसर देंगे दोस्तों, जल्दी से जल्दी अपना आंसर बताएंगे कि एम्फीबियन होता है, सेंटासीन होता है, स्मैक होता है या ओडोंटोसीट्स होता है। तो जो भी आपका आंसर बनता है वो जल्दी से क्लियर करें, बताइए फटाफट। चलिए सभी लोग जल्दी से क्लियर करेंगे। देखिए यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा सेंटासीन्स। क्या होगा? सेंटासीन्स। अगर हम डॉल्फिन को माने, शिशु शिशुमार को माने, व्हेल मछलियों को माने, तो इन्हें क्या कहते हैं? सेटासीन्स के नाम से जानते हैं। वैसे हम इन्हें एम्फीबियन में रख सकते थे, पर एम्फीबियन में क्यों रखेंगे, वेचर में क्यों रखेंगे, सेंटासीन्स में रखेंगे। सॉरी मैं गलत बोला। वैसे ये मैमल्स के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत आती है? मैमल्स। अब मैमल्स के अंतर्गत आती है, लेकिन अगर यहाँ ऑप्शन मैमल्स ना मिले तो फिर आंसर क्या होगा? सेंटासीन। तो आपको याद रखना है। तो सेटासीन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो डॉल्फिन, शिशुमार और व्हेल मछलियों को जो कहा जाता है वो सेंटासीन्स कहा जाता है, या फिर मैमल्स होती हैं। क्या होती है? मैमल्स होती हैं। अगर फाइलम में बात करेंगे तो मैमल्स में रखा जाता है, वो आपने क्लियर करना है। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर वो देख लीजिए। भारत में किस ब्रिटिश वायसराय ने बंगाल विभाजन को अंजाम दिया था? तो क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, भारत में किस ब्रिटिश वायसराय ने बंगाल विभाजन को अंजाम दिया था? Option A Lord Dalhousie, Lord Curzon, Lord Canning या लॉर्ड लिटन। तो आपने एबीसीडी को क्लियर करना है। बंगाल विभाजन जो हुआ था उन्नीस सौ पांच में, बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पांच में हुआ था, जो आपने याद रखना है। तो बंगाल विभाजन जो उन्नीस सौ पांच में हुआ था वो किस गवर्नर जनरल ने किया था? अगर आपको याद है तो जल्दी से आंसर देंगे, बताइए फटाफट। बहुत बढ़िया गोलू, ओके चलिए बहुत बढ़िया। देखो option B is the correct answer, Lord Curzon बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। यहाँ पे उन्नीस सौ पांच में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किया था, जो आपने याद रखना है दोस्त, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करें तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? आपने बताना है मौर्य साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? Option A Pataliputra, B Kushinagar, C Vaishali, D Indraprastha. तो एबीसीडी को क्लियर करिए। तो मौर्य वंश की राजधानी क्या हुआ करती थी, बताइए जल्दी से इनमें से।
चलिए देखो, अगर हम बात करें जो मौर्य एम्पायर था उसने अपनी सबसे पहली राजधानी जो बनाई थी वो मगध बनाई थी। क्या बनाई थी? मगध। लेकिन बाद में क्या हुआ कि मगध जो एम्पायर था, जो मगध मतलब जो एम्पायर हुआ करता था वो बाद में कन्वर्ट हुआ और फिर कौन सी राजधानी बनी? तो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा पाटलिपुत्रा। कौन सी होगी? पाटलिपुत्रा। तो ऑप्शन जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट होगा, पाटलिपुत्र, क्योंकि यहाँ मगध नहीं दिया है तो आंसर आपको पाटलिपुत्र, कुशीनगर, वैशाली, इंद्रप्रस्थ में से चुनना था, तो यहाँ पर आंसर सही बनेगा कौन सा आपका? पाटलिपुत्र। तो दो सौ दो सौ आपको याद रखना है, ठीक है। तो what is the capital of Mauryan empire? तो मौर्य वंश की जो राजधानी थी वो कौन सी थी? पाटलिपुत्र, ठीक है। पहले कभी मगध हुआ करती थी। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? बताइए, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Bihar, B Jharkhand, C Orissa, D Madhya Pradesh. Clear करिए जल्दी से, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? और थोड़ा अनिल की बात भी मान लीजिए, वीडियो को थोड़ा लाइक शेयर करिए, दोस्तों को इनवाइट करिए जल्दी से जल्दी। वैसे भी सात बजे कोई आता नहीं है ना, आपने जल्दी जल्दी क्लियर करना है। हम्म चलिए अभी जल्दी से क्लियर करेंगे। भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? बिहार, झारखंड, उड़ीसा या मध्य प्रदेश? एबीसीडी को क्लियर करें, जल्दी से बताइए। इन क्वेश्चन को बहुत ज्यादा चिपटा के मत बनाया करो, इतने बीच में रखा करो, वहां से बिल्कुल टिक नहीं लगती। हाँ अभी सही है। देखो मैं क्लियर करूं, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य जो है वो उड़ीसा है। कौन सा है? उड़ीसा, जो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। तो भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है आपका? उड़ीसा, बिल्कुल करेक्ट होगा, याद रखिए। आगे बढ़े नेक्स्ट, कालरी पाइटू किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध युद्ध कला है? तो कलरी पाइटू जो युद्ध कला शैली है वो किस राज्य की प्रसिद्ध युद्ध कला शैली आपने बताना है। तो कर्नाटका का, केरल का, तमिलनाडु का या उड़ीसा का, आपको जल्दी से क्लियर करना है। जल्दी से जल्दी से बताएं दोस्त, कलरी पाइटू किस भारतीय राज्य की प्रसिद्ध युद्ध कला है? कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु या उड़ीसा? एबीसीडी को आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया रवि, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखो केरल। तो कालरी पाइटू जो युद्ध कला शैली है वो कहाँ की है? केरल की है, जो आपने याद रखना है। तो यहाँ Kerala is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो बताइए, एक ही भूमि पर एक साथ दो या दो से अधिक फसलें उगाना कौन सी फसल प्रणाली से संबंधित है? तो एक ही भूमि पर दो या दो से अधिक फसल उगाना किस फसल प्रणाली से संबंधित है? ऑप्शन ए मिश्रित, बी जटिल, सी अंतर या डी सिंपल या साधारण। तो आपने क्लियर करना है, तो एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए, फटाफट में आंसर दीजिए।
चलिए जल्दी से बताइए। एक साथ एक से अधिक फसलें उगाना, बहुत बढ़िया रवि, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। रवि कुमार, रवि गुर्जर दोनों ही बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए मिश्रित is a correct answer, तो यहाँ पर जो मिश्रित है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा दोस्त। तो एक ही भूमि पर एक साथ दो या दो से अधिक फसलें उगाना कौन सी फसल प्रणाली से संबंधित होता है, वो है मिश्रित is a correct answer. तो आपने याद रखना है दोस्त, ठीक है। तो मिश्रित बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद next, curd is formed with the help of bacteria. दही बनाने में बैक्टीरिया सहायक होते हैं, कैसे? लैक्टिक एसिड, लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस या बैसिलस कोंगुलेस या बाइफिडोबैक्टीरियम बिफिडम। ए बी सी डी को क्लियर करेंगे, जल्दी से बताइए कि दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया यूज होता है या कौन सा बैक्टीरिया दूध को दही में कन्वर्ट करता है। क्वेश्चन आपके आप आ, आ, सामने है, आंसर भी है, आपने जल्दी से बता देना है। देखते हैं कितने दोस्तों को मालूम नहीं है। ओके, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी देने वाले मोस्टली रवि कुशवाहा गुर्जर, रवि कृष्ण गुर् कृष्णजीत गुर्जर, अनिल कुशवाहा भी बिल्कुल करेक्ट है, रवि गुर्जर भी करेक्ट है। चलिए बहुत बढ़िया, सपना मेकाले। ओके, देखो ऑप्शन बी देने वाले बिल्कुल करेक्ट है, लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस। तो लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन बी दोस्त, तो आपने याद रखना है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा आप लोगों के लिए। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डालते हैं। The national sport development fund was established established with the central government in the year. केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय खेल विकास कोष एन एस डी एफ की स्थापना किस वर्ष की गई थी, आपने बताना है। तो केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय खेल विकास कोष की स्थापना कब की गई थी? निन्यानवे में, नाइनटीन नाइंटी सेवन में, नाइनटीन नाइंटी एट में या नाइनटीन नाइंटी सिक्स में? अगर आपने ऑप्शन मालूम है तो जल्दी से अपने आंसर दीजिए दोस्तों, जल्दी से बताइए, फटाफट में क्लियर करिए। ओके रवि सबसे पहले आंसर नाइनटीन नाइंटी नाइन, बहुत बढ़िया, पर नाइनटीन नाइंटी नाइन सही नहीं होगा तुम्हारा यार। केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय एन डी आर एफ की स्थापना पूछी गई है, तो अभी आपने क्लियर करना है। तो आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा नाइनटीन नाइंटी एट, ज्यादा दूर नहीं है लेकिन कभी कभी डेट्स में दिक्कत आती है, तो यहाँ nineteen ninety eight is a correct answer, ठीक है। तो उन्नीस सौ अंठानवे is a correct answer होगा, ऑप्शन डी सॉरी सी बिल्कुल करेक्ट होगा, उन्नीस सौ अंठानवे। अनिल श्रीवास करेक्ट है, सपना मेकाले भी करेक्ट है। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा, ध्यान में रखिए दोस्त। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु है? बताइए भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? रिवर डॉल्फिन, समुद्री घोड़ा, व्हेल या कछु, कछुआ? जल्दी से क्लियर करें। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है या पशु कौन सा है आपने बताना है, जंतु कौन सा है, जल्दी से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया अनिल श्रीवास, ओके, देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है रिवर डॉल्फिन। तो भारत का जो सबसे पहला क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट होगा वो रिवर डॉल्फिन होगा, जो आपने याद रखना है। गंगा डॉल्फिन हम बोलते हैं, गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कहा गया है। गंगा डॉल्फिन किसको कहा जाता है? गंगा डॉल्फिन को। तो गंगा डॉल्फिन जो है वो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है, आपने याद रखना है दोस्त, आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। तो गंगा डॉल्फिन बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर आता है वो देख लीजिए। जरूरतों का दोहरा संयोग, जरूरतों का दोहरा संयोग प्रणाली की विशेषता है। Double coincidences of wants is the feature of the of which system. जरूरतों का दोहरा संयोग किस प्रणाली की विशेषता है? ऑप्शन ए विदेशी मुद्रा विनिमय प्रणाली, वस्तु विनिमय प्रणाली, इक्विटी प्रणाली या तरलता प्रणाली। ए बी सी डी को क्लियर करेंगे, जल्दी से आंसर देंगे दोस्त, जल्दी से बताइए फटाफट में। तो जरूरतों का दोहरा संयोग किस प्रणाली की विशेषता है, आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। देखिए यहाँ पर जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, वस्तु विनिमय प्रणाली। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा। तो सेकंड ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, वस्तु विनिमय प्रणाली, जो आपने याद रखना है दोस्त। जरूरतों का दोहरा संयोग जिस प्रणाली के अंतर्गत आता है वो वस्तु विनिमय प्रणाली के अंतर्गत आता है, जो आपने याद रखना है, आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आगे बढ़ते हैं। पैगंबर मोहम्मद की जयंती को मनाने के लिए कौन सा त्योहार मनाया जाता है? आपने क्वेश्चन देना है, पैगंबर मोहम्मद की जयंती को मनाने के लिए कौन सा त्योहार मनाया जाता है? Option A Eid ul Fitr, B Shab e Barat, C Eid ul Zuha या ऑप्शन डी मिलाद उल नबी। तो आपने क्लियर करना है ए बी सी डी को, जल्दी से आंसर देना है, फटाफट में क्लियर करिए। देखते हैं कितने लोगों को मालूम है ये चीज, तो जल्दी से क्लियर करेंगे आप सभी, फटाफट में क्लियर करिए। चलिए आप सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लियर कर दें और क्वेश्चन को भी समझ लें, ऑप्शंस को भी समझ लें। मैं थोड़ा सामने से हट जाता हूँ। चलिए बिल्कुल करेक्ट है मिलाद उन नबी, तो ये ऑप्शन सी, ऑप्शन जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट होगा आप लोगों के लिए, तो आपने याद रखना है। तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा आपके लिए। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल देते हैं, वो देख लीजिए। बाल लिंगानुपात क्या होता है? बाल लिंगानुपात क्या होता है वो आपने बताना है। तो बाल लिंगानुपात के अंतर्गत अगर अपन बात करें तो आपने देखना है जीरो से पंद्रह आयु वर्ग में प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या, जीरो से छह आयु वर्ग में प्रति सौ पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, जीरो से पंद्रह आयु वर्ग में प्रति सौ पुरुषों पर महिलाओं की संख्या या जीरो से छह आयु वर्ग में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, वो आपने क्लियर करना है। तो बताइए ए बी सी डी को क्लियर करिए और जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट। चलिए सभी लोग थोड़ा सा जल्दी से क्लियर कर देंगे इस चीज को और जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताएंगे फटाफट। चलिए चलिए जल्दी से क्लियर करेंगे आप सभी।
चलिए क्लियर करिए। देखिए आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा कि जीरो से छह आयु वर्ग में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या से हम क्या निकाल लेते हैं, बाल लिंगानुपात निकाल लेते हैं। तो आपने याद रखना। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा दोस्त। ऐसे करके आपने क्लियर करना है यहाँ पर। तो number of females per hundred males in the age group of zero to six, तो आपने याद रखना है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। भारत में उपभोक्ता आंदोलन को जन्म देने वाले कारकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, आपने बताना है। तो भारत में उपभोक्ता आंदोलन को जन्म देने वाले कारकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए शीतल पेय पर कर, ऑप्शन बी बार बार खाद्य की कमी, ऑप्शन सी खाद्य में मिलावट, या ऑप्शन डी जमाखोरी और कालाबाजारी। तो एबीसीडी को क्लियर करेंगे, जल्दी से आंसर देंगे दोस्त, फटाफट बताइए। तो भारत में उपभोक्ता आंदोलन को जन्म देने वाले कारकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, वो आपने क्लियर करना है एबीसीडी में, और जल्दी से मुझे बता देंगे, फटाफट में क्लियर करिए। चलिए जल्दी से क्लियर करेंगे। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर जो बिल्कुल करेक्ट होगा वो होता है शीतल पेय पर कर। तो अगर हम बात करें भारत में उपभोक्ता आंदोलन को जन्म देने वाले कारकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, वो शीतल पेय पर कर, इससे कोई मतलब नहीं है, यही गलत है। खाद्य बार बार खाद्य की कमी ये सही है, खाद्य में मिलावट ये भी सही है, जमाखोरी और कालाबाजारी ये भी बिल्कुल सही है। इन सब पर उपभोक्ता आंदोलन जन्म देते हैं, लेकिन शीतल पेय पर कर से कोई ऐसा स्पेशलिटी नहीं होती, ये यहाँ पर गलत है, याद रखेंगे दोस्त। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष नाइनटीन नाइंटी टू में वर्ष नाइनटीन नाइंटी टू में ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में अनसेड में अनसेड में किस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे, आपने बताना है। एजेंडा इक्कीस, एजेंडा बाईस, एजेंडा उन्नीस या एजेंडा उनतालीस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। तो रियो डी जेनेरियो में एक सम्मेलन हुआ था उस समय, अनसेड का सम्मेलन हुआ था और इस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो एबीसीडी को क्लियर करिए और जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट में। तो उसको आपने क्लियर करना है, तो आपने जल्दी से बताना है वो चीजें, ठीक है। तो आपने क्लियर करना है। तो यहाँ पर agenda twenty one is the correct answer. Agenda twenty one क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। तो यहाँ पर एजेंडा इक्कीस बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके दोस्त, तो वर्ष नाइनटीन नाइंटी टू में ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में अनसेड में किस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे, वो एजेंडा इक्कीस पर किए गए थे, जो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा दोस्त। ओके, तो जो आपने याद रखना है। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट हम क्वेश्चन पे बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डालते हैं, वो देख लीजिए। जून जुलाई में बोई और सितंबर अक्टूबर में काटी जाने वाली फसलें किस विकल्प में दी गई हैं, आपने बताना है। कौन सी ऐसी फसलें हैं जो जून जुलाई में तो बोई जाती हैं और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती हैं। ऑप्शन ए धान और कपास, बी मटर और गेहूं, सी तरबूज और जौ, ऑप्शन डी ऑप्शन डी खीरा और तरबूज। एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए, ऑप्शंस आप देख लीजिए और जल्दी से बताएं। देखते हैं कितने लोगों को मालूम है।
चलिए चलिए सब लोग जल्दी से जल्दी कमेंट्स करेंगे, जल्दी से बताएंगे फटाफट। चलिए सभी लोग जल्दी से क्लियर करेंगे। देखिए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा धान और कपास, तो जो ऑप्शन ए है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। धान और कपास की जो फसलें होती है वो जून जुलाई में बोई जाती है और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती है, तो option A is a correct answer दोस्तों, याद रखेंगे। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा आप सभी के लिए, तो वो आपने क्लियर कर लेना है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा, सभी दोस्त भी बिल्कुल करेक्ट है। आशीष रजक भी, समिता ललित मेकाले, अतुल सिकरवार, छाया विरथरे, चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग बिल्कुल करेक्ट ही है। रवि कुशब कुमार बिल्कुल करेक्ट है, आशीष रजक करेक्ट है, सब लोगों ने करेक्ट ही दिया है। तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आगे बढ़ जाऊंगा और वो देख लेंगे। तो देखिए क्वेश्चन है नेक्स्ट, निम्न में से कौन क्या राज्य सूची में शामिल है। देखो अगर आपसे पूछा जाए which of the following is a subject of state list, यानी इनमें से कौन सा विषय राज्य सूची का विषय है आपने बताना है। ऑप्शन ए बैंकिंग, बी रक्षा, सी पुलिस, डी वन। तो आपने क्लियर करना है एबीसीडी को, जल्दी से क्लियर करिए। इनमें से कौन सा ऐसा विषय है जो राज्य सूची का विषय है, आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। सब लोग जानते हैं, बहुत बढ़िया तुल, बिल्कुल करेक्ट आंसर और सबसे पहले आंसर बहुत बढ़िया लगातार। देखिए यहाँ पर राज्य सूची का जो विषय है वो कौन सा होगा आपका, पुलिस होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो इनमें से जो राज्य सूची का विषय है वो कौन सा है आपका, पुलिस है, बिल्कुल करेक्ट है। चलिए सभी का बिल्कुल करेक्ट है। तो जो राज्य सूची का विषय है वो पुलिस है। देखो कभी मैं बात करूं तो रक्षा, वन और बैंकिंग, बैंकिंग छोड़ दें तो रक्षा और वन ये सभी अभी समवर्ती सूची के विषय के अंतर्गत चले गए हैं। तो अगर अपन बात करते हैं यहाँ पर जो समवर्ती सूची के अंतर्गत जो विषय गए हैं और कुछ वन, जैसे वन वाला जो विषय है वो संग समवर्ती सूची में डाल दिया गया है, रक्षा भी जो आ, सम, वो समवर्ती सूची में तो नहीं, संघ सूची के अंतर्गत, तो काफी कुछ ऐसे बदले गए हैं पॉइंट, तो जिनको आपने क्लियर करना है। कभी ये भी राज्य सूची का विषय था लेकिन अभी नहीं है, तो पुलिस यहाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, ऐसा करके आपने क्लियर करना है। तो देखिए आप संविधान का जो पोर्शन है एस एस सी में वो यहाँ अनुसूचियों से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आ रहा है, हिस्ट्री से क्वेश्चन काफी सारे पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, तो लगातार आप अपना थोड़ा लेवल बनाइए उन सब्जेक्ट के लिए जो ज्यादा पूछे जा रहे हैं। इकोनॉमिक्स बहुत आता है तो वो भी ध्यान में रखिए, तो इन सबसे आपका क्लियर बनेगा पेपर, ठीक है। चलिए आगरा की मोती मस्जिद, देखिए फिर से एक क्वेश्चन आया जो मैंने अभी तुम्हें ट्रिक बना दूंगा जिससे तुम्हें सारा निर्माण याद हो जाएगा किसी का, तो आगरा की मोती मस्जिद किस मुगल शासक से संबंधित है या संबंध रखते हैं, ऐसे लिखना है, किस मुगल शासक से संबंध है। Option A Shahjahan, B Akbar, C Aurangzeb, D Humayun. तो आपने क्लियर करना है एबीसीडी को, जल्दी से क्लियर करके अपना आंसर बताना है। तो आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई थी, बताइए जल्दी से, देखते हैं कितने लोगों का बिल्कुल करेक्ट होता है। तो बताइए आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई थी, जल्दी से कमेंट्स करेंगे। हम्म चलिए बहुत बढ़िया। देखो आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई थी, शाहजहां ने बनवाई थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। तो आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई, शाहजहां ने। लेकिन दिल्ली की मोती मस्जिद किसने बनवाई, अगर क्वेश्चन आता है दिल्ली की मोती मस्जिद किसने बनवाई, तो दिल्ली की मोती मस्जिद औरंगजेब ने बनवाई। तो दिल्ली की मोती मस्जिद से अगर क्वेश्चन आता है ना दोस्त, तो याद रखेंगे कि दिल्ली की मोती मस्जिद किसने बनवाई थी, आपकी औरंगजेब ने बनवाई थी, याद रखेंगे। हुमायूं का मकबरा कहां पर है, तो हुमायूं का मकबरा जो है वो कहां पर है, वो आपका दिल्ली में है। वो कहां पर है, दिल्ली में है। हुमायूं का मकबरा कहां पर है, दिल्ली में है। तो आपने याद रखना है दोस्त, ठीक है। और हमीदा बानू बेगम ने बनवाया था, तो आपने लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है हुमायूं का मकबरा, तो याद रखेंगे। लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा गया था आगरा की मोती मस्जिद वो शाहजहां ने बनवाई थी, दिल्ली की मोती मस्जिद औरंगजेब ने बनवाई थी दिल्ली में, याद रखेंगे। ये दो क्वेश्चन बड़े कंफ्यूजन है जो बहुत ज्यादा आते हैं, ठीक है, तो याद रखेंगे दोस्त, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए बात करते हैं। जून दो हज़ार अठारह में किसने स्टुटगार्ट ओपन प्रतिस्पर्धा में पुरुष एकल वर्ग का अपना पहला खिताब जीता था? ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो लगभग ये पहले की बातें चल रही है, तो इस साल भी जीता है। दो हज़ार तेईस का समाप्ति हुआ है, चौबीस लगा है, तो लगभग तेईस में भी जीता है। तो आपने दोनों ही चीजों के क्वेश्चंस को क्लियर करके चलना है कि यहां से क्वेश्चन बन सकता है, डेफिनेटली याद रखेंगे। अभी इसका आंसर तो मैं ही बता दूंगा आपने, तो आपने इतना पुराना नहीं याद होगा, तो मैं बता दूं वो थे रोजर फेडरर। कौन थे? Roger Federer. तो दो, दो जून दो हज़ार अठारह में स्टुटगार्ट ओपन प्रतियोगिता में पुरुष एकल का जो खिताब जीता था वो रोजर फेडरर ने जीता था। किसने जीता था? रोजर फेडरर ने। ये आपने याद रखना है दोस्त। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करेंगे कि ओला ने हाल ही में, ओला जो कंपनी है हाल ही में किस खाद्य आपूर्ति सेवा प्रदाता कंपनी का अधिग्रहण किया है? तो ओला ने हाल ही में कौन सी कंपनी का अधिग्रहण किया था? लगभग वो दो हज़ार अठारह उन्नीस की ही बात है। तो फूड पांडा, जोमेटो, स्विगी या उबेर ईट्स। तो आपने एबीसीडी को क्लियर करना है, जल्दी से बताना है। तो फूड पांडा, जोमेटो, स्विगी या उबेर ईट्स, ये सभी खाद्य आपूर्ति आपूर्ति कंपनियां हैं जो अपने ग्राहकों को फूड सप्लाई करती हैं और एक अच्छी सुविधा के तौर पर जानी जाती है, जैसे जोमेटो, स्विगी, उबेर ईट्स। उबेर तो मोस्टली एक कार कंपनी है जो मोस्टली कार वार से रिलेटेड जाती है। तो ऐसे करके आपने क्लियर करना है। तो इन चारों में से आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। देखिए यहाँ अनिल बिल्कुल करेक्ट है, फूड पांडा, यहाँ पर ऑप्शन ए ही बिल्कुल करेक्ट होगा दोस्त, याद रखेंगे। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर फूड पांडा कंपनी का ओला ने हाल ही में अधिग्रहण किया था, वो आपने इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। तो जो आपने क्लियर करना है दोस्त, तो यहाँ पे option A is a correct answer.
चलिए सभी लोग थोड़ा टाइम से आया करिए, आप लोग ना इतने लेट आते हो यार, आधे घंटे लेट आते हो। अगर तुम लोग ही नहीं सिंसियर होगे तो मैं क्लास किसके लिए ले रहा हूँ बताओ? तुम लोग बिल्कुल भी सिंसियर नहीं हो अपनी पढ़ाई के प्रति। बताओ सात बजे की क्लास होती है, साढ़े सात पे आ रहे हो, आठ बजे की क्लास होगी दस बजे आओगे, यार कैसे काम चलेगा ये, समझ में नहीं आता। चलिए, गंगा नदी को साफ करने का बेहतर प्रयास, सुनिए, गंगा नदी को साफ करने का बेहतर प्रयास के लिए किस स्टार्टअप को यू एन द्वारा हाल ही में सम्मानित किया गया था, ये आपने क्लियर करना है, तो जल्दी से बताएंगे। तो गंगा नदी को साफ करने के बेहतर प्रयास के लिए किस स्टार्टअप को यू एन द्वारा हाल ही में सम्मानित किया गया था? Option A Help Us Green, B Satpura Foundation, C World Wide Fund, D Navdanya Trust. तो आपने क्लियर करना है, ए बी सी डी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए। देखते हैं कितने लोगों को मालूम है। देखो ये वो क्वेश्चन है जो शायद आपने पढ़े भी नहीं होंगे, क्योंकि ये थोड़े current affairs और इन चीजों में चले जाते हैं। तो ऐसी जीके के लिए आपको तैयार रहना है हमेशा से, क्योंकि यही होते हैं जिन्हें आप कहते हैं आउट ऑफ सिलेबस वाले क्वेश्चंस, है ना। लोग ऑनलाइन क्या कराते हैं, बहुत इजी इजी कराते हैं, जैसे भारत की राजधानी क्या है, दिल्ली, बाकी का थोड़ा सिंपल सिंपल से क्वेश्चन डालते हैं जो तुम्हें थोड़ा ज्यादा आता है, सब्जेक्टिव थोड़ा ज्यादा आता है। मैं थोड़ा वो क्वेश्चन डालता हूँ जो तुम लोगों ने परेशान करे होते हैं, जो पेपर में ज्यादातर टफ होते हैं, आप उनको क्लियर करिए। सिंपल वाले तो आप वैसे ही लगा लोगे, उनकी जरूरत मेरी भी नहीं है आपके लिए, ठीक है। तो वैसे करके आप क्लियर कर सकते हो, तो जल्दी से क्लियर करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बताएंगे फटाफट में, बताइए। चलिए देखिए, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है help us green. Option A जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, हेल्प अस ग्रीन। तो गंगा नदी को साफ करने का बेहतर प्रयास के लिए जो हमने हाल ही में स्टार्टअप यूनियन द्वारा हाल ही में सम्मानित किया गया है वो है हेल्प अस ग्रीन। बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा दोस्त, याद रखेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्याग्रह कब और किसके द्वारा की गई थी? मतलब कौन सी सत्याग्रह? रोलेट सत्याग्रह कब और किसके द्वारा की गई थी? When was Rowlatt Satyagraha launched and by whom? किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंद्रह मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तीस C R Das, option C उन्नीस सौ उनतीस महात्मा गांधी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तीस C R Das. A B C D को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए। सत्याग्रह कब और किसके द्वारा किया गया था? रॉलेट एक्ट किसके द्वारा किया गया था बताइए। ओके बॉस, यहाँ कुछ गड़बड़ है, मैं आपने बता देता हूँ। हम्म चलिए आप क्लियर करिए, जल्दी से बताइए।
देखो अगर मैं बात करूं तो बेटा यहाँ पर ना क्वेश्चन ही गलत है, ऑप्शन भी गलत है। ये एस एस सी ने पूछा था दो हज़ार अठारह में। अगर मैं बात करूं ये एस एस सी ने कब पूछा था, दो हज़ार अठारह में। इस क्वेश्चन के ऑप्शन ही सारे गलत है। मैं यहाँ पे एक ऑप्शन को सही कर देता हूँ थोड़ा सा। अगर मैं बात करूं तो महात्मा गांधी ने किया था और ये उन्नीस सौ उन्नीस में बिल्कुल करेक्ट होगा, ये गलत है यहाँ पर, है ना। तो आपने याद रखना है उन्नीस सौ उन्नीस में रॉलेट सत्याग्रह जो किया था ना वो महात्मा गांधी ने किया था। तो रॉलेट सत्याग्रह किसके द्वारा शुरू किया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। महात्मा गांधी इसके पक्ष में नहीं थे रॉलेट एक्ट के, है ना। इसका विरोध किया गया और उसके एवज में ही जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। उसके विरोध में ही क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। रुक गया क्या? इसको देना तो एक, ठीक है। तो रॉलेट एक्ट हुआ था तो वो आपने क्लियर करना है। चलिए अभी क्लास में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, मुझे जल्दी से क्लियर कर दें एक बार। किसी का फोन आ गया बीच में यार। हाँ, तो यहाँ पर एक डेट में गड़बड़ था, वो आपने क्लियर करना है। तो यहाँ एक उन्नीस सौ उन्नीस महात्मा गांधी कर लोगे वो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि पेपर में जब पूछा गया वो इसी तरीके से पूछा गया था, तो वहां पर ये लड़के कंफ्यूज हुए थे। मैंने भी शायद टाइपिंग में जो टाइपिस्ट ने टाइपिंग करी है वो बराबर कर ली है, तो आपने इसको सही कर लेना है, क्योंकि बाद में आपने पता ही है उन्नीस सौ उन्नीस महात्मा गांधी रॉलेट एक्ट, इसके विरोध में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? मुझे थोड़ा सा एक बार क्लियर कर देना, बाकी को कोई दिक्कत आ रही है तो मुझे बता देना एक बार, है ना, क्योंकि कॉल आई तो बीच में शायद रुक गया हो कुछ, लाइव नहीं चल रहा मेरा। हाँ ठीक है, बाकी का ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है, सब कुछ सही है, ओके ओके that's all. चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर डालता हूँ, वो देख लीजिए। भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संसद द्वारा कौन सा प्रस्ताव पारित किया जाता है? समझिए, भारत के राष्ट्रपति को अगर अपने पद से हटाना है तो कौन सा प्रस्ताव पारित किया जाता है, बताइए। ऑप्शन ए कटौती प्रस्ताव, बी प्रतिबंध प्रस्ताव, सी अविश्वास प्रस्ताव या डी महाभियोग प्रस्ताव, इंपीचमेंट मोशन। ए बी सी डी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए, फटाफट में क्लियर करिए। सब जानते होंगे इस क्वेश्चन का आंसर, तो जल्दी से बताइए, आज ही पढ़ाया मैंने बहुत। चलिए जल्दी से क्लियर करिए। भारत के राष्ट्रपति को अपने पद से हटाने के लिए क्या चलाया जाता है, कौन सा अभियोग चलाया जाता है, बताइए। तो आर्टिकल इकसठ, अनुच्छेद इकसठ के अनुसार ये चलता है। तो आर्टिकल इकसठ में ही दिया है महाभियोग प्रस्ताव। डेफिनेटली बहुत सारे लोग बिल्कुल करेक्ट है। तो राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए अनुच्छेद इकसठ में एक चीज दी गई है, उसका नाम है महाभियोग, जो लिया गया अमेरिका के संविधान से। महाभियोग कहां से लिया गया था? अमेरिका देश के संविधान से लिया गया। और राष्ट्रपति को हटाने के लिए ये महाभियोग आता है और दो तिहाई बहुमत से संसद के दोनों सदनों में पास पारित होना चाहिए महाभियोग को, तभी वो राष्ट्रपति अपने पद से हटा हुआ माना जाएगा। तो ये महाभियोग प्रस्ताव है जो अनुच्छेद इकसठ के अनुसार राष्ट्रपति को हटाने के लिए लाया जाता है दोस्तों, याद रखना दोस्त। हाँ बिल्कुल करेक्ट है।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? Scurvy is caused by deficiency in which vitamin? तो क्लियर करेंगे vitamin D, vitamin K, vitamin A या विटामिन सी। एबीसीडी को क्लियर करें, जल्दी से बताएं दोस्त, देखते हैं कितने लोगों का आंसर सही होगा कि स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? गेट खोल के आगे कुत्ता घुस गया उसमें अंदर, ठीक है, अभी जल्दी से क्लियर करेंगे। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? चलो देखो, अगर बात करें स्कर्वी जो रोग है ना वो हमारे मसूड़ों में होता है। कहाँ होता है? मसूड़ों में। तो स्कर्वी रोग जो होता है मसूड़ों में होता है, और स्कर्वी किसके कारण होता है? विटामिन सी के कारण होता है। किसके कारण होता है? विटामिन सी के कारण। स्कर्वी रोग विटामिन सी के कारण, विटामिन ए के कारण होता है रतौंधी। विटामिन ए के कारण कौन सा रोग होता है? रतौंधी होता है। के के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता। अगर विटामिन के की कमी हो जाए तो हमारे शरीर में रक्त का थक्का नहीं जमेगा के की कमी से। विटामिन डी की कमी से हमें रिकेट्स रोग हो जाता है बच्चों में। बच्चों में जो रोग होता है रिकेट्स, जिसे सूखा रोग भी कहते हैं। कौन सा रोग कहते हैं? सूखा रोग। और एक और रोग होता है बड़ों में ऑस्टियोमलेशिया। और कौन सा रोग हो जाता है? ऑस्टियोमलेशिया, ये होता है बूढ़ों में। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विटामिन डी की अधिकता, विटामिन डी की कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग होगा बड़ों में, तो बूढ़ों में हो जाता है ऑस्टियोमलेशिया, जिससे उनकी हड्डियां थोड़ी जॉइंट पेन अकड़ जाते हैं। और रिकेट जो होता है वो सूखा रोग होता है, ये भी विटामिन डी की कमी से बच्चों में होता है, ये बच्चों में होता है। के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता हमारी बॉडी में, ए की कमी से हमें रतौंधी रोग हो जाता है। और विटामिन सी जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि स्कर्वी रोग जिस विटामिन के कारण होता है वो विटामिन सी होता है। ओके, इस तरीके से आपने ये चीज क्लियर करनी है। ओके, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो निम्न में से कौन सा शब्द क्रेडिट से संबंधित है? किससे संबंधित है? क्रेडिट से, आपने समझ लेना है। तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रेडिट से संबंधित है? ऑप्शन ए वित्त मंत्री की मोहर, ऑप्शन बी आवश्यक दस्तावेज, ऑप्शन सी संपार्श्विक, ऑप्शन डी ब्याज दर। तो एबीसीडी को क्लियर करेंगे, जल्दी से बताएंगे। तो निम्न में से कौन सा शब्द क्रेडिट से संबंधित नहीं है? एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए, फटाफट में क्लियर करिए। चलिए, क्रेडिट से संबंध नहीं है बेटा, क्रेडिट तो ब्याज दर पे तो लगता है ना, क्रेडिट कार्ड लोगे तो पैसे निकालोगे तो ब्याज दोगे ना, तो ब्याज दर तो होगी। संपार्श्विक होगा, कोलेटरल होता है, नियर डॉक्यूमेंट आवश्यक दस्तावेज होता है, क्योंकि हमें क्रेडिट मिलता है। क्रेडिट क्रेडिट का मतलब क्या है? हमारे पास कोई ऐसी चीज जिसको हम समय से पहले यूज करें और उसके लिए अगर हमने पैसा निकाला है तो हमें जमा भी तो करना पड़ेगा विद कुछ टैक्स के साथ, तो ब्याज दर भी लगता है, संपार्श्विक होता है, आवश्यक दस्तावेज भी होते हैं। केवल हमें क्या नहीं चाहिए? वित्त मंत्री की मोहर नहीं चाहिए। क्रेडिट कार्ड के लिए हमें वित्त मंत्री, क्रेडिट के लिए कोई भी क्रेडिट अगर हमें करना है तो वित्त मंत्री की मोहर की हमें कोई आवश्यकता नहीं है, याद रखिए दोस्त। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल गलत होगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पर जो ऑप्शन है वही आपके लिए सही है, बाकी क्या ये मतलब गलत है। इनमें से तीन के लिए हमें क्रेडिट चाहिए, जो संबंधित नहीं है वो वित्त मंत्री की मोहर होगा। तो इस तरीके से आपने क्लियर करना है ऑप्शन ए। थोड़ा लॉजिक लगाकर भी क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्योंकि आपके सामने ही वो आंसर होता है, बस हम पहचान नहीं पाते। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्केल पीएच स्केल जो होती है, पावर ऑफ हाइड्रोजन होता है, पीएच स्केल का उदासीन मान कितना होता है, यानी जब वो न्यूट्रल होता है तो कितना होता है। What is the neutral value of the P H scale? Less than सात, मतलब सात से कम, एबव सात, सात से अधिक, इक्वल फोर्टीन, फोर्टीन के बराबर, इक्वल सेवन के बराबर, तो सात के बराबर। आपने बताना है, बताइए जल्दी से। सात से कम, सात से अधिक, सात के बराबर, चौदह के बराबर। एबीसीडी को क्लियर करें, जल्दी से बताएं, देखते हैं कितने दोस्तों को मालूम है। ओके कोई बात नहीं, अभी पढ़िए। देखिए बहुत बढ़िया, यहां पर देखो सात के बराबर। पीएच स्केल आप सब लोग जानते ही हैं। देखो मैंने कितनी बार पीएच स्केल पढ़ाया है आप लोगों को। तो पीएच स्केल पर जब अपन बात करते हैं तो सात से कम है तो वो वस्तु अम्लीय होगी, एसिडिक होगी। कैसी होगी? अम्लीय। यदि वही पीएच स्केल सात से अधिक है, सात से क्या है, अधिक है, तो वो कैसी होगी? क्षारीय होगी। सात से अधिक है तो क्या होगी? क्षारीय होगी, एल्केलाइन होगी। अगर किसी वस्तु का पीएच मान सेवन है तो वो कैसी होगी? उदासीन होगी, न्यूट्रल होगी, उदासीन होगी। तो ज्यादातर सात के बराबर। तो यहां पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, याद रखेंगे दोस्त, सात के बराबर, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा सात के बराबर। ओके सभी का बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। देखो, in which Indian state is the Hornbill festival, यानी भारत के किस भारतीय राज्य में हॉर्नबिल त्योहार मनाया जाता है? सबने पढ़ा हुआ है, अच्छे से आंसर दीजिए। मणिपुर, सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड। एबीसीडी को क्लियर करेंगे, जल्दी से बताएंगे, फटाफट में क्लियर करिए। हॉर्नबिल उत्सव कहाँ मनाया जाता है बताइए। बहुत बढ़िया आरती, सबसे पहले बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए देखिए हॉर्नबिल उत्सव जो मनाया जाता है, नीरू अग्रवाल भी बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए हॉर्नबिल उत्सव कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में मनाया जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा आप सभी का। तो देखिए हॉर्नबिल उत्सव कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में मनाया जाता है, जो आपने याद रखना है, आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। चलिए बहुत बढ़िया, छाया बिरतरे बिल्कुल करेक्ट, अनिल श्रीवास ओके, सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, तो वो देख लीजिए। उच्चतम गुणवत्ता वाला कठोर कोयला, ये कोयल लिख दिया है, इसे कोयला कर लेना। उच्चतम गुणवत्ता वाला कठोर कोयला निम्नलिखित में से कौन सा है? लिग्नाइट है, एंथ्रेसाइट है, पीट है या बिटुमिनस है? ए बी सी डी को क्लियर करिए। उच्चतम गुणवत्ता वाला कठोर कोयला कौन सा है, यानी सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला कौन सा है? आपने बहुत पढ़ा होता है, आंसर दीजिए फटाफट में, बताइए। हाँ, त्योहारों का त्योहार भी कहते हैं हॉर्नबिल फेस्टिवल को। सपना लिख रही है, बिल्कुल करेक्ट लिख रही है।
चलिए, तो यहां पर एंथ्रासाइट बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि सबसे अच्छी क्वालिटी का लोहा जो होता है वो सॉरी कोयला जो होता है वो एंथ्रासाइट होता है। तो यहाँ एंथ्रासाइट बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्त, याद रखेंगे। उच्चतम गुणवत्ता वाला कठोर कोयला जो होता है वो कौन सा होता है आपका? एंथ्रासाइट। तो जो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। इसके बाद में नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं तो वो देख लीजिए, arrange of the following events correct chronology, निम्नलिखित इतिहास का घटना का सही कालक्रम लगाना है आपने, जिनको मैं आपने क्लियर करता हूं। ऐसे ऑप्शन ये है, नील की खेती के लिए चंपारण सत्याग्रह, बी असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत, असहयोग आंदोलन, असहयोग और खिलाफत आंदोलन, ऐसे करके एक ही साथ दे दिए हैं वो दोनों, थोड़ा बहुत अंतर है डेट में, तो देखता हूं मैं कितने पूछ रहा है, चार ऑप्शन है, ठीक है। असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत, साइमन कमीशन का भारत में आगमन और रॉलेट एक्ट। आपने घटनाओं के आधार पर यानी डेट्स के आधार पर इन चारों घटनाओं को सीक्वेंस करना है, आंसर इन रूप में देना है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। देखते हैं कितने लोग लगा पाते हैं, जल्दी से बताएंगे फटाफट में, क्लियर करिए। चलिए, और यहाँ भी ऑप्शन में गड़बड़ है, देखो अगर मैं आपको क्लियर करा दूं, आप डेट से क्लियर करना, यहाँ ऑप्शंस में गड़बड़ है। देखो चंपारण नील की खेती के लिए जो आंदोलन हुआ था वो उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में हुआ था और खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में। तो उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन, उन्नीस सौ उन्नीस में खिलाफत आंदोलन, ठीक है। साइमन कमीशन का भारत आया था वो उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था। और रॉलेट एक्ट सत्याग्रह जो हुआ वो उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। तो यानी आपके ऑप्शन के हिसाब से बनेगा पहला, है ना, फिर बनेगा आपका पहले के बाद में सत्रह के बाद में उन्नीस, यानी हम यहां पर ही ले लेंगे उन्नीस, उन्नीस सौ उन्नीस, यानी आपने आ, कौन सा लेना था, चौथा। जैसे मैं बोलूं पहला, चौथा, फिर आपने ये उन्नीस सौ बीस असहयोग ही है क्योंकि खिलाफत आंदोलन इसके बीच में नहीं देना है तो असहयोग हो जाएगा, तो ये तीसरा हो जाएगा। और फिर आपका बनेगा साइमन कमीशन, यानी तीसरा, आ, ये दूसरा था सॉरी, तो दो और तीन ऐसे करके आपका ऑप्शन बन जाएगा। तो एक चार दो तीन, अब एक चार दो तीन इसमें से कोई ऑप्शंस नहीं है, तो यानी ये सारे ऑप्शंस बाय मिस्टेक डले हुए हैं। तो आपने जो अपने हिसाब से आंसर बनाना है वो बनेगा एक चार दो तीन, क्योंकि उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण हुआ, उन्नीस सौ बीस में असहयोग, साइमन कमीशन भारत उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था और रॉलेट सत्याग्रह उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। तो अगर हम यहाँ पे सत्रह को पहले रखते हैं, फिर उन्नीस को रखते हैं, फिर बीस को रखते हैं, फिर अट्ठाईस को रखते हैं, तो एक चार दो तीन करके हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। तो याद रखेंगे दोस्त, इस तरीके से आपने क्लियर कर लेना है। हाँ वो गलत था वहां पर, तो एक चार दो तीन करके क्लियर कर लेंगे। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, one which of the below can be can and excise duty charge. निम्न में से किस पर उत्पाद शुल्क लगाया जा सकता है? उत्पाद शुल्क किस पर लगाया जा सकता है? ऑप्शन ए किसी कंपनी का राजस्व पर, वस्तु एवं सेवाओं के आयात पर, वस्तु एवं सेवाओं के निर्यात पर, निर्मित उत्पाद पर। तो ए बी सी डी को क्लियर करिए, जल्दी से आंसर देंगे दोस्त, फटाफट बताइए। ए बी सी डी को क्लियर करेंगे, जल्दी से बताइए निम्नलिखित में से किस पर उत्पाद शुल्क लगाया जा सकता है। चलिए देखो, हमेशा आ, किसी कंपनी के राजस्व पर नहीं लगाया जाता है, वस्तु सेवाओं पर भी नहीं लगता, वस्तु एवं सेवाओं के निर्यात पर नहीं लगता, केवल निर्मित वस्तुओं के उत्पाद पर लगता है। तो ऑप्शन डी गुड्स मैन्युफैक्चर्ड पे। तो निर्मित उत्पाद पर लगाया जाने वाला शुल्क, उत्पाद शुल्क किस पर लगाया जाता है? जो प्रोडक्ट निर्मित किया जाता है उसी पर लगाया जाता है निर्यात, सॉरी उत्पाद शुल्क। कौन सा शुल्क? उत्पाद शुल्क। तो याद रखेंगे। तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, यहाँ बिल्कुल करेक्ट है आप सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद केलों का रंग भूरा हो जाता है, क्यों? जैसे अगर हम किसी केले को छील कर थोड़ी देर के लिए बाहर रख दें तो वही ब्लैक या ब्राउन जैसे उस पर एक परत आ जाती है, अर्थात वो केला काला सा पड़ने लगता है। किसके कारण? आपने ऑप्शन देने हैं, आंसर देने हैं। बिस्फॉस्फोनेट्स केले के केले में एंजाइमों के साथ प्रतिक्रिया करता है। एक एंजाइम इसमें शर्करा को स्टार्च में बदल देता है। तीसरा ऑप्शन है एक एंजाइम इसमें स्टार्च को शर्करा में बदल देता है। केले में मौजूद एंजाइम हवा के आ, साथ अभिक्रिया करता है। तो ऐसे करके आपने क्लियर करना है, जल्दी से क्लियर करिए। स्टार्च को शर्करा में, शर्करा को स्टार्च में, या बिस्फॉस्फोनेट्स केले के एंजाइमों के साथ प्रतिक्रिया करता है, या केले में मौजूद एंजाइम हवा के साथ अभिक्रिया करते हैं। आपने आंसर करना है, जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया अनिल श्रीवास, बिल्कुल करेक्ट। आरती शिकरवार बिल्कुल करेक्ट। देखो आप लोगों ने समझा होगा, देखो विस्फोस्फोनेट केले में एंजाइमों के साथ प्रतिक्रिया करता है, ये कोई ऐसी बात नहीं हुई जो अलग से आई। एक एंजाइम इसमें शर्करा को स्टार्च में बदल देता है, वो तो पहले से ही उसके अंदर है, इसकी जरूरत भी नहीं है। तो एंजाइम स्टार्च, स्टार्च शर्करा, ये सब ऑप्शन जो हो गए ना, पहला गलत होगा, दूसरा गलत होगा, तीसरा भी गलत होगा। जो बिल्कुल करेक्ट होगा वो होगा ऑप्शन डी। केले में मौजूद एंजाइम हवा के साथ क्या करते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं, और एयर के साथ संपर्क करने के बाद वो जो एक परत जमा कर लेते हैं जिससे केला कैसा हो जाता है, काला पड़ जाता है। कैसा पड़ जाता है, काला पड़ जाता है। तो याद रखेंगे दोस्त। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सचिन तेंदुलकर ने कहां और किस देश के साथ खेलते हुए अपना सौवां शतक बनाया था? मैंने बढ़ाया था आपको स्टैटिक और मैंने ये बताया था, आप मुझे बताइए कि सचिन तेंदुलकर ने कहां और किस देश के साथ खेलते हुए अपना सौवां शतक बनाया था, बताइए। Perth stadium West Indies, Eden Park New Zealand, Sydney cricket ground Australia या शेरे बांग्ला स्टेडियम बांग्लादेश। देखो सबको याद होगा, जल्दी से बताइए मुझे आंसर, क्योंकि आप सबको मालूम है इन चार के ऑप्शंस, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पहले ही बता दिया था क्लास में कि सर यही आंसर होगा। देखते हैं आज कितने लोग सही होते हैं, क्रिकेट की कितनी नॉलेज है, क्योंकि इंडिया में तो क्रिकेट ऐसे पूछा जाता है जैसे काफी बेस्ट तरीके से। तो आप मुझे बताएं कि आपका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएं। चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन चुनिए जल्दी से। इसके लिए मैं थोड़ा सा कलर चेंज करूंगा इस क्वेश्चन को बताने के लिए। चलिए अभी जल्दी से क्लियर करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, नीरू नीरू बिल्कुल करेक्ट है। शेरे बांग्ला स्टेडियम बांग्लादेश में ही सचिन तेंदुलकर ने सौवां शतक लगाया था बांग्लादेश के खिलाफ, तो जो आपने याद रखना है। तो सचिन तेंदुलकर ने बांग्लादेश के खिलाफ खेलते हुए अपना सौवां शतक लगाया था शेरे बांग्ला स्टेडियम बांग्लादेश में, ढाका में, तो आपको याद रखेंगे। और ये किस जगह पर था? ढाका। बांग्लादेश की राजधानी कहां पर है? शेरे बांग्ला स्टेडियम ढाका में, तो आपने याद रखना है, ठीक है। तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका में ये शतक लगाया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, शेरशाह सूरी द्वारा जारी किया गया चांदी का सिक्का। शेरशाह सूरी ने चांदी के सिक्के, चांदी का सिक्का क्या कहलाता था? तो शेरशाह सूरी के समय पर जब चांदी का सिक्का था तो वो क्या कहलाया? टंका, दिनार, मोहर या रुपया। क्लियर करिए ए बी सी डी को बताइए, देखिए आपकी हिस्ट्री कितनी अच्छी है, बताते हैं, जल्दी से क्लियर करेंगे। तो शेरशाह सूरी के द्वारा जारी किया गया चांदी का सिक्का क्या कहलाया गया था, बताइए जल्दी से क्लियर करके। आरती यहाँ गलत है, चलिए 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 जल्दी से क्लियर करिए। रवि भी गलत है, आशीष भी गलत है। चलो मैं चेक कराता हूं, यहां पर रुपया बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। कौन बनेगा? रुपया। तो रुपया शेरशाह सूरी द्वारा जारी किया गया चांदी का जो सिक्का था ना, वो कहलाता था रुपया। याद रखेंगे दोस्त, जो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। बिल्कुल करेक्ट नीरू, बिल्कुल करेक्ट, रुपया कहलाता था, बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे। मलाला यूसुफजई, मलाला यूसुफजई की जीवनी पर बनी फिल्म का नाम क्या है? अगर मलाला यूसुफजई जो नोबेल पुरस्कार विजेता, शांति की विजेता है नोबेल पुरस्कार की, उनके ऊपर एक पिक्चर बनाई गई है और वो फिल्म बनाई गई है किस नाम से? Frida, Gul Makai, the social network, the aviator. तो आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए। चलिए देखते हैं कितने लोगों को मालूम है मलाला यूसुफजई के ऊपर जो फिल्म बनी उसका नाम क्या है। The social network नहीं है बेटा, गुल मकई। देखो मलाला यूसुफजई का वास्तविक नाम गुल मकई था। क्या था इनका वास्तविक नाम? भी गुल मकई है। तो गुल मकई के नाम पर ही इनके ऊपर पिक्चर बनी है, तो option B is a correct answer, याद रखेंगे। मलाला यूसुफजई को गुल मकई के नाम से जाना जाता है और गुल मकई इनका वास्तविक नाम था। ऐसा पूछा भी गया कई सारे पेपरों में इनका वास्तविक नाम क्या है, और इसी के ऊपर इनके लिए एक मूवी बनी गुल मकई, याद रखेंगे दोस्त, जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट बनेगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, किस भारतीय राज्य में बॉस की टपक सिंचाई व्यवस्था बहुत लंबे समय से प्रयोग की जाती है?
तो किस भारतीय राज्य में बांस की टपक सिंचाई व्यवस्था बहुत लंबे समय से प्रयोग की जाती है? Option A Meghalaya, B Telangana, C Chhattisgarh, D Maharashtra. ये तो आप लॉजिक भी क्लियर कर सकते हो, बांस का सबसे ज्यादा प्रयोग कहाँ होता है, बांस के घर कहाँ होते हैं, और ये सब चीजें बम्बू से रिलेटेड क्लियर कर सकते हो, बांस उस सब की बता सकते हो, अदर चीजों की बता सकते हो, तो वो जल्दी से आंसर दे देंगे फटाफट। देखते हैं कितने लोगों का बिल्कुल करेक्ट होगा। तो किस भारतीय राज्य में बांस की टपक सिंचाई व्यवस्था बहुत लंबे समय से प्रयोग की जाती है, जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया नीरू, बिल्कुल करेक्ट आंसर है मेघालय। देखो बांस की टपक सिंचाई योजना जो सबसे ज्यादा चलती है वो मेघालय में चलती है, आपने याद रखना है। यहाँ बाढ़ से बचने के लिए भी लोग अपने घरों को बांस के डंडों पर ऊपर थोड़ा बनाते हैं, बांस के खंभे गाड़ लेते हैं नीचे और थोड़ा ऊंचाई पर बनाते हैं, जिससे अगर बाढ़ का पानी नीचे आता है तो वो बचे रहे, पानी के ऊपर तैरते रहे, तो इस वजह से तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। चलिए, तो यहाँ Meghalaya is a correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, वो देख लीजिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शोषण के विरुद्ध अधिकार का प्रावधान है, बताइए। कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार देता है आपको? अनुच्छेद उनतीस तीस, अनुच्छेद तेईस चौबीस, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस या अनुच्छेद चौदह से पंद्रह, चौदह से अठारह। तो आप बताइए शोषण के विरुद्ध अधिकार किसमें दिया गया है, आपने बताना है, जल्दी से बताइए। चलिए देखते हैं कितने बिल्कुल करेक्ट होगा। बहुत बढ़िया रवि, यार तुम तो यार छा रहे हो, बहुत बढ़िया। अभी का तुम्हारा संविधान बड़ा अच्छा चल रहा है, नीरू भी सही है। देखो अनुच्छेद तेईस और चौबीस में आता है ना, वो आता है आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार। उनतीस और तीस जो अनुच्छेद है ना, ये अल्पसंख्यकों के मौलिक अधिकार है। किसके हैं? अल्पसंख्यकों को प्राप्त मौलिक अधिकार। उनतीस तीस में दोनों में अल्पसंख्यकों की बात कही गई है, तो ये अल्पसंख्यकों के मौलिक अधिकार है जो आपने याद रखना है। और उन्नीस से बाईस जो अनुच्छेद होते हैं ये वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता वाले अधिकार है। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसमें दी गई है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ठीक है, उन्नीस से बाईस, ठीक है, स्वतंत्रता ऐसे करके आपको आर्टिकल उन्नीस से मिल जाती है, बाईस तक मिल जाती है। तो ऐसे करके तो इसको हम स्वतंत्रता का अधिकार भी बोल देते हैं। कौन सा अधिकार बोल देते हैं? स्वतंत्रता का अधिकार। कौन सा अधिकार? स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें कि आर्टिकल उन्नीस से बाईस तक स्वतंत्रता का अधिकार चलता है और उनतीस से तीस जो चलता है ना, ये अधिकार होता है आ, साम, आ, मतलब सांस्कृतिक एवं शिक्षा का अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, ऐसे लिख सकते हो, संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, ऐसे करके आप क्लियर कर सकते हो। तो शिक्षा का अधिकार। और चौदह से अठारह तक अनुच्छेद लगता है समता एवं समानता का अधिकार, समता एवं समानता का अधिकार, समता एवं समानता का अधिकार। तो इस तरीके से आपने ये क्लियर करनी है। तो चौदह से अठारह समता एवं समानता से अधिकार है, उन्नीस से बाईस आपका स्वतंत्रता का अधिकार आता है, उनतीस तीस में अल्पसंख्यकों का मौलिक अधिकार है और तेईस चौबीस में आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार है। तो इस तरीके से आपने ये सारी चीजें क्लियर कर लेनी है दोस्त, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगी, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल देते हैं, वो देख लीजिए आप लोग। The thirty of Purandar was significant. Purandar की संधि किसके बीच में हुई थी? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पुरंदर की संधि किसके बीच में हुई थी? और ये सोलह सौ पैंसठ में हुई थी। अगर मैं आपको बता दूं तो पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो अगर कब हुई थी तो सोलह सौ पैंसठ में हुई थी। किसके बीच हुई थी तो बताना है आपको, अफगान पुर्तगाली, मुगल मराठा, पूर्वी गंगा और चोल, बंगाल और राजपूतों का नवाब। तो आपने जल्दी से क्लियर करना है, जल्दी से बताइए पुरंदर की संधि किसके बीच में हुई थी। चलिए जल्दी से क्लियर करेंगे। देखो यहाँ पर आप सब लोग जानते हैं कि कैसे करके क्लियर आपने क्लियर करना है, लेकिन मोस्टली अभी यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है, तो उसी डिफरेंट तरीके से आपको क्वेश्चन को आंसर देना है, ठीक है। चलिए बताइए क्लियर। देखो अगर सोलह सौ पैंसठ की संधि थी वो जय सिंह, राजा जय सिंह और किसके बीच में हुई थी? महाराणा प्रताप, नहीं जय सिंह और महाराणा प्रताप के बीच। महाराणा प्रताप क्यों आ जाएंगे, क्या नाम है, हाँ शिवाजी, उनका नाम है शिवाजी। तो महाराणा मतलब जय सिंह और शिवाजी के बीच में हुई थी। किसके बीच में हुई थी? शिवाजी के बीच में। वो महाराणा प्रताप दिमाग में घुस जाते हैं बीच बीच में, लेकिन यहाँ जो आंसर बिल्कुल करेक्ट बनेगा वो मुगल और मराठा बनेंगे। कौन बनेंगे? मुगल और मराठा। ये अगली बार जैसे पुरंदर की संधि दोबारा हुई वो मुगल और मराठा के बीच में हुई, लेकिन ज्यादातर पेपरों में ये सोलह सौ पैंसठ की जयसिंह और शिवाजी के बीच की संधि पूछी जाती है। इसी के तहत वो दिल्ली जाना स्वीकार किया और उसको कैद कर लिया गया, तो वो एक अलग बात है। तो मुगल और मराठाओं के बीच की भी संधि हुई थी पुरंदर की संधि, जो आपने याद रखना है। तो ऑप्शन बी इस तरीके से भी क्लियर हो गया। तो दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाँ शिवाजी बिल्कुल करेक्ट है। चलो अभी देखिए इसके बाद, तो अगर मैं यहाँ पे क्लियर करूं भारत में करेंसी नोट किस संस्था द्वारा जारी किए जाते हैं, ये क्लियर करना है। तो भारत में करेंसी नोट किस संस्था द्वारा जारी किए जाते हैं? Option A P N B, S B I, R B I, I C I C I. बताइए जल्दी से क्लियर। तो भारत में करेंसी नोट किस संस्था द्वारा जारी किए जाते हैं वो आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताएंगे आप सभी। बहुत बढ़िया, देखिए सभी का बिल्कुल करेक्ट है। ललित, सपना मेकाले, आशीष रजक, मुस्कान, रवि गुर्जर, आशिक, कृष्णजीत अग्रवाल, कृष्णजीत गुर्जर सॉरी, नीरू अग्रवाल, बिल्कुल करेक्ट है सभी लोग। तो देखिए मैं चेक कराता हूँ, R B I is a correct answer. तो आरबीआई, आरबीआई देखिए मैं आरबीआई के बारे में कुछ पढ़ा दूं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है आरबीआई। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी। कब हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को आरबीआई की स्थापना की गई। आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण किया गया था ना, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण जो हुआ उन्नीस सौ उनचास में हुआ। कहाँ हुआ? उन्नीस सौ उनचास में। आरबीआई का जो मुख्यालय है ना वो मुंबई में। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई, मेन मुख्यालय। बाकी का तो चारों महानगरों में इसका आता है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, चारों महानगरों में इसकी शाखाएं, कार्यालय बने हुए हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं इसको, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं, Reserve Bank of India R B I को कहा जाता है, ठीक है। बैंकों का बैंक भी कहा जाता है इसको, क्या कहा जाता है? बैंकों का बैंक। रिजर्व बैंक को क्या कहा जाता है?
बैंकों का बैंक कहा जाता है, ठीक है। रिजर्व बैंक को बनाने के लिए जो जो मतलब सहयोग किया था वो भीमराव अंबेडकर ने किया था। किसने किया था? भीमराव अंबेडकर ने। तो रिजर्व बैंक बनाने के लिए जो सबसे पहले सुझाव दिया या बताने में जो रिजर्व बैंक बनाने के लिए जो सहयोग किया था वो भीमराव अंबेडकर द्वारा किया गया था। ये सारे क्वेश्चन कुछ ना कुछ कभी ना कभी पूछे गए हैं। भारत का केंद्रीय बैंक है, अगर आपसे पूछा जाए केंद्रीय बैंक है भारत का, कैसा बैंक है? केंद्रीय बैंक है, ठीक है। अगर हम बात करें तो मौद्रिक नीति जारी करने वाला बैंक है, तो मौद्रिक नीतियां भी कौन जारी करता है? मॉनेटरी पॉलिसी, तो मौद्रिक नीति जारी करता है ये बैंक, तो मौद्रिक नीति भी जारी करता है। ये क्या जारी करता है? मौद्रिक नीति भी जारी करता है। तो इस तरीके से आपने क्लियर कर लेना है दोस्त, जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा। आरबीआई से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो आपने बहुत ज्यादा पढ़ने हैं। हाँ, इस समय आरबीआई का चेयरमैन कौन है? तो शक्तिकांत दास है, बिल्कुल करेक्ट है। तो आरबीआई का चेयरमैन कौन है इस समय? तो आपने वो भी क्लियर कर लेना है, शक्तिकांत दास। कौन कर लेना है? शक्तिकांत दास, ठीक है। इस समय आरबीआई के कौन है? गवर्नर है। तो आरबीआई के गवर्नर कौन है इस समय? चेयरमैन बोले, गवर्नर, गवर्नर ही बोल लो, चेयरमैन क्यों बोल रहे हो? तो आरबीआई के गवर्नर इस समय कौन है? शक्तिकांत दास। तो इस तरीके से क्लियर कर लो। चलिए, तो जो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, आगे बढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा, कौन सा? काजीरंगा नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? आपने बताना है, मैं नहीं बताऊंगा आपको। बिहार, मध्य प्रदेश, असम या राजस्थान। एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से आंसर दीजिए, फटाफट बताइए। काजीरंगा नेशनल पार्क किस national park, Kaziranga national park जो है वो किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताइए फटाफट में। ओके, बहुत बढ़िया। अभी देखो सबके आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं। तो काजीरंगा जो नेशनल पार्क है ना वो असम में स्थित है। कहाँ स्थित है? असम में। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? असम में स्थित है, जो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, तो जो आपने याद रखना है। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? असम में, बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए अभी इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस भाषा को शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है? अब बताइए, भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस भाषा को हमने अपनी शास्त्रीय भाषा क्लासिकल लैंग्वेज घोषित किया है? आपने बताना है। मराठी को, उड़िया को, पाली को या हिंदी को। तो भारत ने अपनी किस ऑफिशियल मतलब किस लैंग्वेज को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है वो आपने क्लियर करना है। देखते हैं आपसे कितने क्वेश्चन क्लियर होंगे, जल्दी से बताएंगे फटाफट। ओके, आंसर दीजिए फटाफट में। देखो आप यहाँ पर भी लॉजिक क्वेश्चन चेक कर रहे हैं और नहीं समझ रहे हैं उस चीज को। ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी है वो एक अलग बात है, लेकिन हम कह रहे हैं शास्त्रीय भाषा। तो भारत ने जिस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है ना वो उड़िया है। याद रखेंगे दोस्त, उड़िया भाषा को भारत की जो शास्त्रीय लैंग्वेज है वो घोषित किया गया है? तो Odia language is the correct answer, तो आपने याद रखना है। तो यहाँ ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, उड़िया। ओके, चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था उष्णकटिबंधीय वनों के चिरस्थायी प्रबंधन एवं संरक्षण को प्रोत्साहित करती है? तो निम्नलिखित में से कौन सी संस्था उष्णकटिबंधीय वनों के चिरस्थायी प्रबंधन और संरक्षण को प्रोत्साहित करती है? तो option A World Wide Fund for Nature, International Tropical Timber Organisation, C Greenpeace, D United Nations Forum on Forests. तो आपने क्लियर करना है, ए बी सी डी को जल्दी से बताइए, ए बी सी डी को बताइए, जल्दी से क्लियर करिए, फटाफट बताइए। चलिए अभी आपको क्वेश्चन क्लियर दिख रहा होगा, जल्दी से बताइए। देखिए यहां पर जो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा ना वो आपका ऑप्शन सी बनेगा, सॉरी सी नहीं बी बनेगा, इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर ऑर्गेनाइजेशन। तो इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर ऑर्गेनाइजेशन, तो उष्णकटिबंधीय वनों के चिरस्थायी प्रबंधन और संरक्षण को लेकर जो प्रस्तावित करता है वो इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर ऑर्गेनाइजेशन होता है, जो इसे आ, आ, काफी संरक्षित करके रखा हुआ है, याद रखेंगे। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डालते हैं, वो देखिए, India's export trades and prospects for self sustained growth पुस्तक के लेखक कौन है? India's export trends, India's export trends and prospects for self sustained growth पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Atal Bihari Vajpayee, B Manmohan Singh, C Narendra Modi या डी शशि थरूर। ए बी सी डी को क्लियर करेंगे, जल्दी से बताएंगे, फटाफट में क्लियर करिए। India export trends and prospects for self self sustains growth, ये मैं पढ़ा चुका हूं आपको और भूतपूर्व प्रधानमंत्री की पुस्तक है, तो बताइए जल्दी से क्लियर कर देते हैं आप लोगों के लिए, देखते हैं कितने लोगों का करेक्ट होता है। देखिए यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा मनमोहन सिंह, तो ये मनमोहन सिंह की पुस्तक है, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा। India's export trends and prospects for self sustains growth जो पुस्तक है वो आपकी मनमोहन सिंह की पुस्तक है। किसकी पुस्तक है? मनमोहन सिंह की। तो option B is a correct answer दोस्त, तो वो आपने क्लियर करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। दोस्तों अगर आपने चैनल को अब तक लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक करिए, शेयर नहीं किया तो शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करना है। तो सभी काम आपको कर रहे हैं, दोस्तों को शेयर जरूर कर दिए क्लास को, क्योंकि आप लोगों का शेयर बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए भी, तो वो चीजें कवर करते रहिए लगातार। चलिए, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को भारतीय फिल्म उद्योग के जनक, भारतीय फिल्म उद्योग के जनक के रूप में जाना जाता है? तो निम्न में से किस व्यक्ति को भारतीय फिल्म उद्योग के जनक के रूप में जाना जाता है? Option A Dev Anand, B Rajesh Khanna, C Dada Saheb Phalke या डी अमिताभ बच्चन। ए बी सी डी को क्लियर करेंगे। देखो आप तो इसको लॉजिक भी लगा सकते हो, जल्दी से आंसर देना है, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है। चारों ऑप्शन में से तीन तो वैसे ही हट गए, एक ही बचा, बताइए जल्दी से।
क्लियर करेंगे फटाफट। बहुत बढ़िया नीरू, दादा साहब फाल्के बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, ठीक है। तो ये आपने क्लियर करना है। देखो हिंदी फिल्म जनक का जो जनक कहा जाता है दादा साहब फाल्के को, तो मोस्टली इन्होंने ही राजा हरिश्चंद्र जो जो आपकी फिल्म थी, पहली बोलती फिल्म बोल सकते हैं, मूक वाली फिल्म बोल सकते हैं, आलम आरा प्रथम बोलती फिल्म थी, और मूक फिल्म जो राजा हरिश्चंद्र थी सबसे पहले उन्नीस सौ तेरह में, वो फिल्म दादा साहब फाल्के द्वारा बनाई गई थी, और इसके कारण इनके ऊपर कई सारे पुरस्कार और इन्हें भारतीय फिल्म का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारतीय फिल्म उद्योग का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। तो इस तरीके से आपके लिए बाहर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा, ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, तो बताएंगे मेट्टूर बांध किस नदी पर बना हुआ है। ये मैं कई बार पढ़ा चुका हूं आपको। तो मेट्टूर बांध किस नदी पर निर्मित है और किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में, तुंगभद्रा नदी पर कर्नाटका में, काली नदी पर कर्नाटका में, कावेरी नदी पर तमिलनाडु में। एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से बताइए फटाफट। मेट्टूर बांध किस नदी पर बना हुआ है, जल्दी से बताइए। ये काफी विवादित भी था, काफी इंपॉर्टेंट भी है, तो वो दोनों चीजें आपने क्लियर करनी है, जल्दी से बताएंगे। सभी लोग क्लियर करिए फटाफट। चलिए जल्दी से क्लियर करेंगे मेट्टूर बांध। तुंगभद्रा कर्नाटका कैसे दे सकते हैं आप लोग, समझ ही नहीं सकते। कावेरी नदी ना यार तमिलनाडु से बहती है, तो कावेरी नदी पर तमिलनाडु में स्थित है मेट्टूर बांध, आपने याद रखना है। तो कावेरी नदी पर तमिलनाडु में स्थित है। हाँ बहुत बढ़िया, डी कावेरी नीरू का बिल्कुल करेक्ट है। बाकी के सभी लोग तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए, कंफ्यूज हो गए मतलब कंफ्यूज आ गए। ओके चलिए, उन्नीस सौ पिचासी में किए गए भारतीय संविधान के बावनवें संविधान संशोधन में क्या सुधार किया गया था? यानी जो बावनवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ पिचासी में, और आपको मैं बता दूं उस समय आ, क्या किया गया था वो आपने क्लियर करना है। चलो मैं अभी कुछ नहीं बोल रहा। कर में वृद्धि के संबंध में संघ एवं राज्य सूची में संशोधन किया गया था, या भारतीय गणराज्य में सिक्किम को एक नए राज्य के रूप में शामिल किया गया था, या दल बदल विरोधी कानून को शामिल किया गया था, या ऑप्शन डी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में जोड़े गए थे। एबीसीडी को क्लियर करिए, जल्दी से आंसर दीजिए, आपने बताना है, बताइए फटाफट। सबको मालूम है। चेरी खुसरो काफी लेट आए हो, चलिए अभी जल्दी से क्लियर करेंगे। देखो यहां पर आप सब लोग जानते हैं कि बावनवां संविधान संशोधन जो आया ना उन्नीस सौ पिचासी में आया। कब आया? उन्नीस सौ पिचासी में। और बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के द्वारा ये क्या किया गया, भारतीय गणराज्य में सिक्किम को एक राज्य के रूप में शामिल किया गया। तो सिक्किम राज्य बना था कब? उन्नीस सौ पिचासी में। तो सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया नाइनटीन एटी फाइव में। तो बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा ये किया गया था, तो आपने याद रखना है। तो ये इसका ना एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैंने भी थोड़ा सा गड़बड़ करा दिया। सिक्किम राज्य नहीं, सिक्किम पिचहत्तर में बना था, सॉरी, है ना। तो सिक्किम को कब बना था राज्य? पिचहत्तर में। तो सिक्किम का तो मैंने गड़बड़ कर दिया, इसका तीसरा ऑप्शन ज्यादा सही रहेगा। आ, मैं थोड़ा इरेजर कर देता हूँ इसको, है ना, थोड़ा ध्यान नहीं दिया वहां। तो सिक्किम को एक राज्य के रूप में दर्जा मिला था उन्नीस सौ पिचहत्तर में, याद रखेंगे। सिक्किम राज्य बना था पिचहत्तर में। लेकिन जो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है ना, वो दल बदल विरोधी कानून है, यानी आपकी दसवीं अनुसूची शामिल की गई थी। कौन सी अनुसूची? दसवीं अनुसूची। तो संविधान में दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी द्वारा जोड़ी गई और ये दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है। तो option C is a correct answer होगा, ये याद रखना। तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। हाँ, दल बदल कानून ही बिल्कुल करेक्ट है। हाँ चलो, thank you. तो यहाँ पर दल बदल विरोधी कानून जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Anti defection law was included, दल विरोधी कानूनी आई थी, बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी द्वारा हुई थी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। चलिए आगे बढ़े next. Which of the following competition is not associated with Indian football? इनमें से कौन सी प्रतियोगिता भारतीय फुटबॉल से संबंधित नहीं है, आपने बताना है। Federation cup, Durand cup, English को थोड़ा सा ध्यान रखना है, हिंदी में थोड़ा डिफरेंट है। तो federation cup, Durand cup, Ranji trophy या संतोष ट्रॉफी, अब बता दीजिए मुझे इनमें से कौन सा कप नहीं होगा अगर आपने मालूम है तो। देखते हैं कितने लोगों को बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। हाँ अभी क्लियर करिए, जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, देखो सब जानते हैं रणजी ट्रॉफी किसमें खेली जाती है? क्रिकेट में। तो रणजी ट्रॉफी जो होती है वो क्रिकेट किससे संबंधित है? बाकी की सभी ट्रॉफियां किससे संबंधित है आपकी? फुटबॉल से। किससे संबंधित है? फुटबॉल से। तो आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आपने क्लियर करनी है दोस्त। चलिए, तो ये तो आपका क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। कनीसौल हस्तशिल्प, कनीसौल हस्तशिल्प भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो कनीसौल हस्तशिल्प भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? Option A Jammu Kashmir, B Arunachal Pradesh, C Himachal, D Uttar Pradesh. तो आपने क्लियर करना है कनीसौल हस्तशिल्प भारत के किस राज्य से संबंधित है, बताइए। देखते हैं कितने लोगों को बिल्कुल करेक्ट आंसर मालूम है इसका। हाँ, पिच की लंबाई बाईस गज। अभी इस क्वेश्चन का आंसर दे लड़की। नहीं नीरू, जम्मू कश्मीर में नहीं होती। कनीसौल का जो जो संबंधित है वो जम्मू कश्मीर नहीं होगा, है ना। तो इसका मैं आंसर दे देता हूं आप लोगों को। ये अरुणाचल प्रदेश का प्रमुख हस्तशिल्प कला है। तो अरुणाचल प्रदेश का प्रमुख रूप से यह हस्तशिल्प कला है। कनी शॉल हस्तशिल्प कला जो है वो भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य की प्रमुख कला है। तो यहाँ पर option B is a correct answer है, आप लोगों को याद रखना है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा, सब लोगों को याद रखना ही है, ठीक है। इसके बाद मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल देता हूं, वो देख लीजिए। भारत सरकार द्वारा योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो भारत सरकार द्वारा योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित किया गया था? Nineteen forty nine, nineteen forty eight, nineteen fifty one, nineteen fifty. आपने क्लियर करना है, जल्दी से बताइए, फटाफट में क्लियर करिए।
चलिए क्लियर करेंगे जल्दी से। भारत सरकार द्वारा योजना आयोग कब स्थापित किया गया था, जल्दी से बताएंगे। बहुत बढ़िया रवि गुर्जर, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखो नाइनटीन फिफ्टी में हुआ था, उन्नीस सौ पचास में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ पचास में। तो योजना आयोग का गठन, देखो अगर मैं बात करूं योजना आयोग, आपने समझनी है, योजना आयोग का जो गठन किया गया था वो किया गया था उन्नीस सौ पचास में। कहां किया गया था? उन्नीस सौ पचास में करा गया था। इसका कार्य जो था ना, योजनाएं बनाना था, फाइनेंशियल ईयर्स, योजनाएं बनाना था। इसका कार्य क्या था? योजनाएं बनाना, योजनाएं बनाना, ठीक है। इसका अध्यक्ष होता है देश का पी एम, पदेन अध्यक्ष होता है वो, तो देश का प्रधानमंत्री होता है। देश का कौन होता है? पी एम। तो देश का पी एम जो इस समय पर नरेंद्र मोदी है, तो अभी इस समय पे कौन होंगे अध्यक्ष? नरेंद्र मोदी होंगे। तो अध्यक्ष देश का पी एम होता है। और प्रथम उपाध्यक्ष, नीति योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। और अगर यहाँ पे प्रथम की बात कर रहे हैं योजना आयोग का, तो ठीक है, अगर प्रथम पी एम की बात करेंगे या प्रथम अध्यक्ष की बात करेंगे तो वो आपने, सॉरी मैं यहाँ पे लिख रहा था जवाहरलाल नेहरू, क्या लिख रहा था? जवाहरलाल नेहरू। तो योजना आयोग का जो अध्यक्ष रहा है वो कौन रहा है? जवाहरलाल नेहरू रहे हैं। कौन रहे हैं? जवाहरलाल नेहरू। यहाँ पे एक स्लाइड लग सकती है एक्स्ट्रा, एक स्लाइड लग सकती है एक्स्ट्रा इसमें। कैसा ऑप्शन है दिखाओ मुझे, कहाँ ये वाला? हाँ ठीक है। देखो मैं योजना आयोग को थोड़ा सा आपको बता रहा था, तो वो चीजें आपने क्लियर करना है। तो मैंने कहा कि इसका अध्यक्ष जो होता है ना वो प्रधानमंत्री होता है। तो पहले कौन थे? तो पहले कौन होंगे? मैं शॉर्ट में लिख दूंगा जे एन नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, आप समझना। पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अगर ये क्वेश्चन आता है योजना आयोग का, तो गुलजारी लाल नंदा। कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। तो पहले उपाध्यक्ष कौन हुआ करते थे? गुलजारी लाल नंदा हुआ करते थे, ठीक है। स्थापना कब हुई थी योजना आयोग की? उन्नीस सौ पचास में। स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पचास में। समाप्त कब कर दिया गया योजना आयोग? तो योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया था, इसकी घोषणा हुई थी मतलब पहले, तो अगर मैं बात करूं तो पंद्रह अगस्त उन्नीस पंद्रह अगस्त दो हजार चौदह को। और किसने समाप्त किया था? समाप्त किया था नरेंद्र मोदी ने। किसने किया था? नरेंद्र मोदी जी ने इसको समाप्त किया था। पंद्रह अगस्त दो हजार चौदह को इनको समाप्त कर दिया गया था। नीति आयोग का मतलब योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया और नया आयोग बनाने की घोषणा करी थी जिसको बोला नीति आयोग। अब योजना आयोग को ही हम नए रूप में जानते हैं जिसका नाम है नीति आयोग। कौन सा आयोग? नीति आयोग। तो अब हम इसे किस आयोग के नाम से जानते हैं? नीति आयोग के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों याद रखेंगे। तो नीति आयोग जो बनाया गया ना, वो बनाने की घोषणा पंद्रह अगस्त दो हजार चौदह को हो गई, लेकिन बना था एक जनवरी दो हजार पंद्रह को। तो नीति आयोग जो एक जनवरी दो हजार पंद्रह को बना, वो योजना आयोग की तरह ही कार्य कर रहा है नीति आयोग। तो अगर मैं बात करता हूं तो आपसे कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं जीके के कि कैसे योजना आयोग का अंतिम अध्यक्ष, योजना आयोग का अंतिम अध्यक्ष कौन होगा? नरेंद्र मोदी। योजना आयोग का अंतिम अध्यक्ष किसे कहेंगे हम लोग? अगर आपसे क्वेश्चन आए तो योजना आयोग का अंतिम अध्यक्ष आपके नरेंद्र मोदी बनेंगे। कौन बनेंगे? नरेंद्र मोदी। तो योजना आयोग का अंतिम अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी। प्रथम उपा अंतिम उपाध्यक्ष कौन था? सॉरी अंतिम उपाध्यक्ष कौन है? अंतिम उपाध्यक्ष, तो अगर हम अंतिम उपाध्यक्ष की योजना आयोग की बात करते हैं तो अंतिम उपाध्यक्ष जो बने अरविंद पनगड़िया बने। कौन बने? अरविंद पनगड़िया, अरविंद पनगड़िया बने। ठीक है, ऐसे करके योजना आयोग के। अब बना नीति आयोग, तो नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन बने? तो सेम बनेंगे दोनों, नरेंद्र मोदी। कौन बनेंगे? नरेंद्र मोदी जी। तो प्रथम अध्यक्ष कौन बने? नरेंद्र मोदी जी बने। प्रथम उपाध्यक्ष भी कौन बनेंगे? तो प्रथम उपाध्यक्ष भी कौन बने? अरविंद पनगड़िया। कौन बने? अरविंद पनगड़िया। ठीक है, ये हो गया प्रथम प्रथम का क्वेश्चन जो आपने क्लियर करके पूछे तो आपने याद रखना है। तो कौन बने? अरविंद पनगड़िया बने। ठीक है, इस तरीके से आपने क्लियर कर लेना है। कौन बने थे? अरविंद पनगड़िया बने। ठीक है, अगर हम बात करें कि इसका वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो भी नरेंद्र मोदी है। कौन है वर्तमान अध्यक्ष? कौन है? नरेंद्र मोदी। तो नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी है। कौन है? नरेंद्र मोदी। तो वर्तमान अध्यक्ष कौन है इस समय? नरेंद्र मोदी है। ठीक है, तो नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी। अगर हम यहीं पर एक और क्वेश्चन क्लियर कर ले कि वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है, तो अभी नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है, जरा मुझे बताइए कमेंट्स करके फटाफट में। चलिए, बहुत बढ़िया, सुमन बेरी। देखो नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है इस समय? सुमन बेरी। ठीक है, तो जो आपने याद रखना है। तो वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? रविंद्र मतलब नीति आयोग के वर्तमान में सुमन बेरी। तो ऐसे करके आपने क्लियर कर लेना है दोस्त, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा। तो इस तरीके से आपने जितने भी क्वेश्चन है वो क्लियर करिए। हाँ, अभी अरविंद पनगड़िया को नया सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बना दिया गया है। जो इन अरविंद पनगड़िया की बात कर रहा हूँ, जो कभी योजना आयोग नीति आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष रहे हैं, सॉरी, अभी नीति अभी वित्त आयोग के सोलहवें अध्यक्ष बना दिए गए हैं। तो अभी वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हाल ही में? तो आपने अगर क्वेश्चन आ जाए कभी भी सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, अगर आपसे क्वेश्चन आए सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वो बने हैं अरविंद पनगड़िया। ठीक है, अरविंद पनगड़िया। तो इस तरीके से दोस्तों आपको ये सारी चीजें क्लियर करनी है जो आपने पढ़नी है अच्छी तरीके से। अभी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ जाता हूं। आज का लास्ट क्वेश्चन आपका क्लियर होना है, ओजोन रिक्तीकरण, डिप्ली। अगर आपसे क्वेश्चन आए ओजोन रिक्तीकरण, क्या हुआ, ओजोन रिक्तीकरण आपने क्लियर करना है। तो ओजोन रिक्तीकरण डिप्लेशन किस के पास सबसे ज्यादा होता है? ऑप्शन ए महासागर, बी ध्रुव, सी कटिबंध, डी भूमध्य रेखा। तो ऐसे करके आपने क्लियर करना है दोस्तों। हाँ दोस्तों प्लीज आप लोग चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए क्लास को, ज्यादा से ज्यादा जाते समय तो कर ही सकते हैं, लाइक तो आपने अब तक करा रही है तो प्लीज करते रहिए। तो ये सब चीजें क्लियर करिए। तो मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा है, ओजोन रिक्तीकरण डिप्लेशन किसके पास सबसे ज्यादा होता है? महासागरों के पास, ध्रुवों के पास, कटिबंधों के पास या भूमध्य रेखा के पास? तो ए बी सी डी को क्लियर करेंगे, जल्दी से अपना आंसर देंगे, बताएंगे फटाफट।
ओके, क्लियर करिए। देखिए यहाँ पर ध्रुव बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। तो यहाँ पर जो पोल रीजन्स हैं वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। ये चीजें आपने क्लियर करनी है और आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन बी। ठीक है दोस्त, इस तरीके से आज की क्लास यहीं पर फिनिश होती है। दोस्तों मुझे क्लास का जो आप व्हाट्सएप नंबर से जुड़ना चाहते हैं nine six six nine five four five one nine three, इस नंबर से संपर्क करिए, इससे जुड़ जाइए। या टेलीग्राम इंस्टाग्राम से जुड़ना चाहते हो तो टेलीग्राम से जुड़ना है तो G K G S by G K G S by Amit Bhadoria ऐसे करके आपने उससे संपर्क कर लेना है। स्पेलिंग आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। G K G S by Amit Bhadoria से आप संपर्क करिए। बाकी के आपको अगर यूट्यूब क्लास ज्वाइन करनी है वो तो bgclasses पे आप अभी देख ही रहे हो, तो bgclasses करके आप सर्च कर सकते हो, दुनिया को बता सकते हो। इसके बाद में अगर आपने आ, मेरा आ, अगर इंस्टाग्राम अकाउंट ऐड करना है तो आप अमित भदौरिया करके सर्च करिए, आपको मिलेगा डेफिनेटली। मेरा फोटो तो आपको याद ही होगा, तो लगा होगा वहां पे अमित भदौरिया करके, जिससे आपको केमिस्ट्री ट्रिक्स वगैरह, मतलब मोस्टली जीके ट्रिक्स मैं उस पर डालता रहता हूँ, तो आपको मिलता रहेगा वो, तो ये मिल जाएगा। फेसबुक पेज से जुड़ने के लिए आप bhadouriya gs classes जो ऊपर लिखा हुआ है वो फेसबुक पेज से आप उससे जुड़ सकते हो। तो आपको सभी जगह पर क्लासेस प्रोवाइड करा दी जाती हैं। मजा आ रहा है सभी लोगों को, तो प्लीज लाइक को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर भी करिए और मजे करते रहिए। बाकी के क्लास के लिए तो मैं कल डालता रहूंगा आपको, तो नेक्स्ट क्लास के लिए तैयार रहिए कल के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राधे राधे दोस्तों, नमस्कार, गुड नाइट, सबा खैर, लव you dears.